जय हिंद दोस्तों, दिशा StuDy Pro channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का ये टॉपिक बहुत ही खास होने वाला है। अगर आप दोस्तों चैनल में नए हैं तो पहले इस चैनल को SCRIBE कर दें ताकि आप सभी को इस जो आज का टॉपिक है, जो ये jharkhand Police की भर्ती जो निकली हुई है उसके लिए जो तैयारी कर रहे हैं उसमें जो मेडिकल होती है उसमें एक मेडिकल के दौरान एक टेस्ट लिया जाता है जिसको colorblind टेस्ट बोलते हैं, यानी color vision test. तो color vision test में जो कलर ब्लाइंड्स के शिकार होते हैं उनको इस तरह से नंबर दिए जाते हैं। ये नंबर अगर वो नहीं देख सकते हैं तो वो कलर ब्लाइंड्स के शिकार है, तो वो अनफिट में गिनती आते हैं। तो दोस्तों देर न करते हुए मैं वीडियो को आगे तक आगे बढ़ा रहा हूं और दोस्तों आप अंत तक बने रहिएगा ताकि आपको पता चल सके कि जो पु-, पुलिस की दौड़ हो या फिर आर्मी की दौड़ हो या फिर नेवी की हो या कोई भी पुलिस भर्ती हो, उसमें किस तरह से कलर ब्लाइंड्स की टेस्ट ली जाती है। दोस्तों देखिए, उसमें जो है कलर ब्लाइंड्स की जब टेस्ट ली जाती है तो उसमें इस तरह से आपका एक चार्ट दिखाया जाता है, मतलब एक पे दिखाया जाता है, उसमें आपका कुछ नंबर लिखे हुए रहते हैं जिसको आपको पहचानना पड़ता है। तो जैसे देखिए इसमें जो है आपका नंबर कितना लिखा हुआ है, बयालीस। तो आपको इसमें बताना है कि ये बयालीस है, ठीक है। नेक्स्ट जैसे इसी तरह फिर स्लाइड करते जाएंगे, आपको यहाँ देखना है कि ये नंबर कौन सा है, आपको देख के बताना है कि ये नंबर जो भी नंबर हो, जैसे इसमें वन एवं टू लिखा हुआ है, ठीक है, वन एंड टू लिखा हुआ है, तो आपको ये नंबर वहाँ बता देना है, ठीक है। इसी तरह से स्लाइड होते रहेंगे और कभी-कभी तो आपके एक ही बार में तीन चार नंबर आएंगे, तो आपको इसी नंबर को बता देना है। जैसे देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, तो आप जो कलर ब्लाइंड्स के शिकार नहीं होंगे वो इसको आ-, आसानी से पढ़ सकते हैं। ये देखिए ये फिफ्टी एट है, ठीक है, ये है वन एट। उसी तरह से देखिए ये इसमें ई बना हुआ है, अल्फ़ाबेट का ई बना हुआ है और इसमें वन सेवन बना हुआ है। तो दोस्तों आप इस तरह से कलर ब्लाइंड्स की जो अपनी, अपनी टेस्ट जो है आप स्वयं दे सकते हैं, मतलब टेस्ट कर सकते हैं कि आप कलर ब्लाइंड्स के शिकार हैं कि नहीं। अगर आप कलर ब्लाइंड्स के शिकार होंगे तो आपको जो है इस तरह से नंबर जब दिए रहेंगे ना तो आपको अच्छी तरह से नहीं दिखेगी, धुंधला धुंधला दिखेगी। तो दोस्तों आप अगर आप कलर ब्लाइंड्स के शिकार हैं तो पहले एक बार आप अपने से अपना इसके लिए टेस्ट दे के ज़रूर देखें। और अगर इसमें आपको कोई नंबर नहीं समझ में आता है तो आप उसको कमेंट बॉक्स में लिखें और कलर ब्लाइंड्स के लिए क्या करें उसके लिए भी मैं आप सभी को बताऊंगा आगे। देखिए यहाँ दो नंबर है, दो नंबर है, मैंने तो इसमें दोनों में लिख दिया है नंबर का नाम। <coughs> एक है देखिए सिक्सटीन और एक है सेवेंटी थ्री, ठीक है, दो नंबर आपका यहाँ दिए हुए हैं। तो दोस्तों इसी तरह से आपको पहचान करना होगा, ठीक है। और देखिए कलर ब्लाइंड्स के जो शिकार रहते हैं उनको रेड, ठीक है, रेड कलर, ठीक है, रेड और ग्रीन कलर जो है वो नहीं दिखते हैं। दिखते तो हैं कभी-कभी, लेकिन कभी जब जब ज़्यादा ही जोर देना पड़ता है तो वो उनको नहीं दिख नज़र आता है। देखिए फिर इस तरह से नंबर रहेंगे आपके पास। देखिए दो नंबर रखे हुए हैं, आपको छांटना है कि ये दोनों नंबर हैं क्या। देखिए इसमें देखिए आकृति इस तरह से बनी हुई है, ठीक है। तो ये किस तरह का आकृति है, तो ये सेवन की है, ठीक। देखिए इसमें भी इस तरह से बनाया हुआ है, तो ये कैसी बनी होती है, तो ये नाइन, ठीक है, यानी सेवन और नाइन दो नंबर इसमें आपको दिए हुए हैं। देखिए इसमें आपके छः आकृति हैं, ठीक है। छः में आपको छांटना है कि कौन सा क्या है। देखिए ए है, ए में देखिए आपका टू फाइव लिखा हुआ है, ठीक है। बी में देखिए सिक्स लिखा हुआ है। उसी तरह सी नंबर में आपका लिखा हुआ है फोर्टी फाइव। ये अपने से आपको दोस्तों टेस्ट करना है। अगर आप दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल्स में नए हैं तो पहले सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि मैं इसी तरह से jharkhand Police से रिलेटेड नई नई अपडेट या फिर आर्मी दौड़ कोई भी फोर्सेस से रिलेटेड वीडियो मैं आप सभी के बीच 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 में लाता रहता हूं, जो आपके लिए बहुत ही उपयोगी होता है। देखिए तीन नंबर तो हो गया, अब देखिए चौथा नंबर देखिए डी, डी नंबर में जो है वो एट है, ठीक है। उसके बाद है ई, ई नंबर में जो है देखिए आपका फाइव एवं सिक्स लिखा हुआ है। और जो ये, ये जो नंबर है वो कलर ब्लाइंड्स के अगर आप शिकार जो शिकार होंगे उनके लिए उनको ये लगभग नहीं के बराबर दिखेंगे। फिर देखिए यहाँ इस नंबर में आपका टू एंड नाइन लिखा हुआ है, एफ में जो है उसमें टू एंड नाइन लिखा है, यानी ट्वेंटी नाइन है इसका। तो दोस्तों आपने सभी नंबर देख लिया, ए में पच्चीस, बी में सिक्स, फिर सी में है फोर्टी फाइव, डी में है एट और ई में है फिफ्टी सिक्स और एफ में है ट्वेंटी नाइन। तो इस तरह से जैसे आपका अगर आप सही सही सभी का नंबर का जवाब दे दिए तो आप कलर ब्लाइंड्स के शिकार नहीं हैं। नेक्स्ट देखिए, देखिए फिर से सिंगल नंबर है। सिंगल नंबर में क्या है, तो देखिए इस तरह से बनाए हुए हैं। तो ये किसके लिए होता है, तो ये सेवन है। फिर देखिए यहाँ सिंगल नंबर सब चीज़ डॉट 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 है और जिसका नंबर है वो सिर्फ अलग कलर में है और वो बीच में लिखा हुआ है। देखिए ऐसे गोल है, ऐसे गोल है, तो दो गो गोल का मतलब एट होता है, ठीक है। तो ये एट है। फिर देखिए आपका नाइन्टी सेवन, यानी देखिए ये नाइन है, ये नाइन है दोस्तों, ऐसे बनाया हुआ है, और इसे सेवन, यानी ये नाइन्टी सेवन है। तो दोस्तों कलर ब्लाइंड्स के शिकार जो होंगे उनको ये नंबर नहीं दिखेगी। वीडियो में बने रहिए और बहुत सारे नंबरों का टेस्ट मैं आप लोगों को वीडियो के माध्यम से ले रहा हूँ, ठीक है। देखिए इसमें बना हुआ है आपका वन ऐसे और ऐसे, तो इसका मतलब ये सिक्सटीन हुआ। ये क्या नंबर है? Sixteen number. नेक्स्ट नेक्स्ट आप दोस्तों इसमें भी देख सकते हैं किस तरह से बनाया हुआ है। इस तरह से जो है ये अलग है, यानी ये फाइव है। अगर आप सही सही जवाब देते आगे बढ़ रहे हैं तो दोस्तों आप कलर ब्लाइंड्स के शिकार नहीं हैं और आपकी जो पुलिस बनने की सपना है या फिर आर्मी बनने की सपना है या फिर कोई भी एयरफोर्स ने भी किसमें भी किसी भी चीज़ में जाने की सपना है वो आपकी पूरी हो जाएगी, ठीक है। देखिए यहाँ नेक्स्ट जो है उसमें दिया हुआ आपका टू सेवन यानी ट्वेंटी सेवन, ठीक है, ये ट्वेंटी सेवन है। नेक्स्ट देखिए इसमें इस तरह की आकृति बनी हुई है, ठीक है, इस तरह की। तो इस तरह से कभी-कभी नंबर छोड़ के फंसाने के लिए, जैसे अभ्यर्थी को फंसाने के लिए इस तरह से नंबर भी दिए जाते हैं। मतलब आपको सिर्फ बताना है कि ये किस तरह से घुमा हुआ है, तो ये इस तरह से घुमा हुआ है, ठीक है। इस तरह से आपको हाथ घुमा के बताना है, हर बार नंबर ही नहीं दिए जाते हैं। देखिए इस तरह से आकृति रहेंगे, ये आकृति में आपको ऐसे घुमा के दिखाना है हाथ से कि ये जो आकृति है ये ऐसी होगी। तो ये अगर इस तरह से आप घुमा पाइएगा तो आप फिट। फिर नेक्स्ट भी है, देखिए वैसे ही, तो इसमें सिर्फ कलर का चेंज कर दिया गया है, इसमें हरा कलर से आपका घुमा दिया गया है। तो अगर आप इस तरह से घुमा पाते हैं तो आपकी जो है वो टेस्ट जो है वो सही रहेगी। और जिस किसी को भी अगर दिक्कत हो रही है तो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको कौन सी नंबर में दिक्कत हो रही है, ठीक है। ये देखिए इसमें वन एंड फाइव है, ठीक है, यानी ये फिफ्टीन है, यानी जो फिफ्टीन पढ़ पाएंगे, यानी पंद्रह को अच्छी तरह से जो पढ़ लेंगे इस नंबर को, वो कलर ब्लाइंड्स के शिकार नहीं रहेंगे। देखिए और मैं बहुत सारे ला रहा हूँ। देखिए ये क्या है, वन एवं सिक्स, यानी सोलह है ये, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लग रही है आप कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लग रही है या फिर आपके कोई दोस्त को भी इस तरह के शिकार हैं तो एक बार उनको वीडियो ज़रूर दिखाएं और वीडियो को शेयर करना ना भूलें, कमेंट करें। मैं इसी तरह से ताकि आप लोगों के बीच नए नए वीडियोज़ लाता रहूं। और चैनल्स में नए हैं तो कृपया सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों देखिए ये है, इतना दूर में है आपका नंबर लिखा हुआ, और देखिए वन एंड टू लिखा हुआ है, ठीक है, यानी बारह है इसका नंबर।
नेक्स्ट देखिए, ये देखिए अल्फ़ाबेट में कुछ लिखा हुआ है तो आपको इसको पढ़ना है। देखिए इस तरह से घुमाए हुए हैं, ठीक है, इस तरह से घुमाया हुआ है, ठीक। तो आपको ये बताना है कि इसमें क्या लिखा हुआ है। तो देखिए दोस्तों यहाँ जी ए वाई लिखा हुआ है, यानी जी ए वाई है ये, ठीक। इसीलिए हर बार नंबर ही आएंगे ऐसी कोई बात नहीं है, कभी-कभी आपके जो है वो अल्फ़ाबेट नंबर भी रहते हैं। अब देखिए यहाँ इसमें आपका इसे और इस तरह से घुमाया हुआ है, यानी ये थ्री बनाया हुआ है। अगर इस अभी तक के वीडियो में आप अगर सही सही जवाब देते आ रहे हैं तो लगभग जानिए कि आप कलर ब्लाइंड के शिकार नहीं हैं। देखिए कभी-कभी इस तरह से लूडो में जैसे सांप सीढ़ी होता है वैसे सांप सीढ़ी टाइप से रहता है। तो आपको यहाँ देखिए ये यहाँ से इन करता है, ठीक है, और इसको निकाला कहाँ है, यहाँ निकाला है, ठीक। तो इसमें आपको यही दिखाए, यही टेस्ट करेगा कि आपको घुसुआ बोलेगा कि यहाँ से घुसो और निकलो आ, आगे कहीं जो बाहर निकल रहा है। तो आपको इस तरह से यहाँ से घुसते हुए ऐसे ऐसे सांप सीढ़ी का खेल तरह घुसना है, घुसते हुए घुसते हुए निकल जाना है। अगर आप इस तरह से निकल पाते हैं तो जानिए कि आपकी कलर ब्लाइंड्स के आप शिकार नहीं हैं। और जो कलर ब्लाइंड्स के शिकार होंगे उनको जो है वो, वो घुसने का तो सही घुस जाएंगे कभी कभार, ठीक है, लेकिन उनको निकलने के बाद उनको नहीं पता चलेगा, वो कहीं हो सके इधर घुस जाएंगे, ऐसे हो जाएंगे, ऐसे हो जाएंगे, फिर वापस ले आएंगे। तो दोस्तों इस तरह के उन लोग के बीच जो कलर ब्लाइंड्स के शिकार होते हैं उनके दिक्कतें आती है। देखिए फिर इसमें देखिए फाइव लिखा हुआ है, ठीक है, और जो कलर ब्लाइंड्स नहीं है वो आसानी से इसको पढ़ लेंगे। देखिए इसमें भी फिफ्टीन लिखा हुआ है, यानी पंद्रह। मैं कोई कोई नंबर को दोस्तों रिपीट भी कर रहा हूँ ताकि अगर हो सके उस बार आप अंदाज़ा से मार दिए होंगे तो इस बार आप सही से उस नंबर को बताएं। देखिए फिर सांप सीढ़ी वाला खेल है, इसमें भी आपको घुसना है एक साइड से, मान लीजिए कि यहाँ से घुसना है और आपको निकलना है जहाँ भी निकल रहा है, जैसे मान लीजिए इसमें तो यहाँ निकल रहा है तो आपको यहाँ निकलना है। तो इस तरह से आपको देखिए वो नीचे आ रहे थे, ऊपर से घुस रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आपको सांप सीढ़ी की तरह घुसते हुए बाहर निकल जाना है, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लग रही है कमेंट में ज़रूर बताएं। अगला वीडियो मैं किस टॉपिक के लाऊं ताकि आपकी जो पुलिस बनने की सपना है या आर्मी बनने की सपना है वो पूरी हो। देखिए इस नंबर में इसमें आपका है इस तरह से है, ठीक है, यानी ये आप इस तरह से जब आ, आपको समझ में आ गया तो ये क्या है आप ये भी बता पाएंगे। तो इसका मतलब आप ये है कि ये एटीन है यानी अठारह है, ठीक। नेक्स्ट देखिए नंबर देख के आपको घबराना नहीं है दोस्तों। देखिए ये भी जो है ये हरा में है, इसलिए ये हरा में दिया जाता है कलर ब्लाइंड्स का टेस्ट, क्योंकि कलर ब्लाइंड्स के टेस्ट वाले का जो है वो रेड और ग्रीन यानी हरा, ये दो कलर उनको दिखने में दिक्कत होती है। तो देखिए इसमें 74 लिखा हुआ है, ठीक है दोस्तों। कैसी लगी वीडियो आप कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर कमेंट अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एवं शेयर ज़रूर करें और चैनल्स में अगर नए हैं तो कृपया SCRIBE कर दें ताकि मैं इसी तरह से नए नए वीडियोज आप सभी के बीच ला सकूं, ताकि आपकी पुलिस बनने की सपना जो है वो पूरी हो सके। जितना जिस हद तक हो सके मैं अपना मदद आप सभी को कर सकूं। अगर आपको और कोई चीज़ की कोई भी चीज़ पूछना हो तो आप कमेंट में उसके उस, उस क्वेश्चन को ज़रूर लिखें ताकि मैं उसका सोल्यूशन आप सभी को बता सकूं। धन्यवाद।